जीट्वेंटी का शिखर सम्मिलन लदाख में हो सकता है लदाख प्रशासन ने इस बाबत अपनी तयारी शुरू कर दिये हाला कि विदेश मंत्राले ने ओपचारिक तोर पर कोई टिपन्नी नहीं किये पहले यह बैठक जम्मु कश्मीर में प्रास्टाविक थी पर चीन में आपती के बासरकार ने फैसला बदल दिया है जीट्वेंटी का दोहजार तेईस का शिखर बैठक लदाख में हो सकता है मिडिया में ऐसी खबरे आ रही है इस फैसले को चीन को जवाब देने के रूप में देखा जा रहा है इससे पहले यह बैठक जम्मु कश्मीर में होनी थी लेकिन चीन और पाकिस्तान ने आपती जताई थी विदेश मंत्राले अब इस बैठक को लदाख में आयोजिक कर सकता है लदाख प्रशासन ने बैठक को लेकर अपनी तयारिया भी शुरू कर दी है वैसे उपचारिक तोर पर विदेश मंत्राले ने कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी तुत्रों के अनुसार या तो पूरी बैठक लदाख में हो गई या फिर बैठक का एक हिस्सा यहाँ पर आयोजित किया जा सकता है आपको बता दे कि पहले चर्चा थी कि इसे जम्मू कश्मीर में आयोजित किया जा सकता है सरकार ने 23 जुन को पाच सदसिय समिती का गठन भी कर दिया था जनाब तकलीफ उठने बैठने की नहीं तकलीफ बवासिर की है बवासिर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुरुवेद तथा आधनिक लेजर से उपचार अभियुदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महा पुष्प सोसाइटी शताबदीनगर चौक से मनीशनगर रोड नागपूर